Hello friends and my dear students, welcome to our channel. मैं rajendra mandloi आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। आज का हमारा वीडियो है Class 12th English Flamingo में पोएम दी गई है my mother at sixty six। ठीक है दोस्तों, इस पोएम को हम हिंदी एक्सप्लेन करेंगे। चैनल पर यदि आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब करें, साथ ही आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास वीडियोस को शेयर करें। पिछले वीडियोज़ यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोज़ को ज़रूर देखिएगा, मैंने प्लेलिस्ट बना दी है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत में ही मैं आपको थोड़ा सा इससे रिलेटेड इंट्रो करा देता हूँ कि my mother at sixty six, sixty six आप जानते हैं मतलब छाछठ। मेरी माताजी की उम्र छाछठ वर्ष, मीन्स माताजी की उम्र जो है वह बुढ़ापे की ओर है। ठीक है, मतलब, अ, बुढ़ापा लगभग आ चुका है, उससे रिलेटेड है। तो पोएट, पोएटेस जो है, है ना, कमला दास, इंडियन पोएट, अ, पोएटेस हैं, तो इनके द्वारा ये लिखी गई है। और ये अपनी माताजी के बारे में जब, अ, उनकी उम्र छाछठ वर्ष की, उस समय वो क्या सोचती हैं या कौन से सीन से रिलेटेड यहाँ पर, अ, होगा वो हम देखते हैं। ठीक है, तो जो इसके, अ, पोएटेस हैं कमला दास, उनसे रिलेटेड मेरे ख्याल से एग्ज़ाम में नहीं आता है, लेकिन आता, अगर आता भी होगा तो हम और इसके ऊपर वीडियो बनाएंगे। फिलहाल हम इस पोएम को देखते हैं। बिफोर you read में सबसे पहले हम देखेंगे क्या लिखा हुआ है। Ageing is a natural process. Ageing का अर्थ होता है बुढ़ापा। बुढ़ापा एक प्राकृतिक प्रोसेस है, नेचुरल प्रोसेस है। Have you ever thought what our elderly parents expect from us. क्या आपने कभी ऐसा सोचा है कि जो हमारे बड़े या बड़े बूढ़े हमारे घर के जो रहने वाले होते हैं, है ना, वो हमसे क्या उम्मीद रखते हैं? जो बूढ़े रहते हैं वो हमसे क्या उम्मीद रखते हैं? Think about that and then we will start our poem. तो एक चित्र यहाँ पर बना हुआ है, इस चित्र को थोड़ा सा हम यदि अंडरस्टूड या अंडरस्टैंड करने का प्रयास करें तो इसमें आप देखोगे कि यहाँ पर ये कमला दास हैं और यहाँ पर एरो, एरोप्लेन है, that means यहाँ पर एयरपोर्ट से रिलेटेड भी बातें होंगी। और ये जो एजेड वुमेन यहाँ पर है ये पोएटेस की मदर होगी। ठीक है, अभी और हम डिटेल में पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। ठीक, तो चलिए शुरुआत करते हैं। Driving from, from my parents home to Cochin last Friday morning. पिछले, अ, शुक्रवार की सुबह मैं मेरे माता-पिता के घर से कोचीन के लिए निकली, है ना, जगह का नाम है कोचीन, जो ब-, अ, एयरपोर्ट है वहाँ के लिए निकले। ठीक, आई सा my mother, मैंने मेरी मदर को देखा, मेरी माताजी को देखा, बिसाइड मी, जो कि मेरे बगल में बैठी हुई थी। अब ये कार से जा रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर जो पोएटेस है वो गाड़ी चला रही है और इनके साइड में ही, बिसाइड का अर्थ होता है बगल में, तो बगल में ही माताजी बैठी, माताजी को, अ, देखते हुए कहती हैं क्या देखा उन्होंने? Doze open mouth, her face ashen like that, ठीक है, of a corpse and realised with pain. यहाँ पर वर्ड आया है doze, D O Z E. Doze का जो अर्थ होता है वो अर्थ होता है ऊँघना। क्या अर्थ होता है? ऊँघना या फिर झपकी लेना। जैसे थोड़ी सी देर क्षण भर के लिए नींद आ जाती है और फिर अचानक आंख खुल जाती है, उसको बोलते हैं डोज, ऊँघना जिसको हम बोलते हैं। ओपन माउथ, मुंह खुला हुआ था। Her face ashen like that a corpse, that of a corpse realised with pain. और फिर एक वर्ड आया है ashen, A S H E N, ashen. Ashen का अर्थ होता है very pale, very pale, very pale, very pale मतलब बहुत पीला पड़ना, मतलब चेहरे के लिए प्रयुक्त होता है यह शब्द, है ना, बहुत ही पीला होना, कब? बीमारी की वजह से या फिर डर या भय के कारण। तो यहाँ पर जो माताजी हैं, है ना, कवि, हमारी जो कवित्री हैं कमला दास, उनकी जो माताजी हैं उनका चेहरा जो है वह एसन लाइक है, है ना, पीला पड़ा हुआ है, है ना, बुढ़ापे में खून की कमी के कारण चेहरा पीला पड़ जाता है। और इस चेहरे को जो कि अभी नींद में है या ऊँघते हुए है, मुंह खुला है, है ना, जनरली हम जब सोते हैं नींद में होते हैं तो हमारा मुंह खुला रह जाता है, तो ऐसे यहाँ पर माताजी का मुंह है और वह उसे एसन लाइक दिखाई दे रहा है। इस चेहरे को, इस फेस को वो कोप्स से तुलना करती है और कोप्स का अर्थ होता है शव या फिर मृत शरीर, है ना, ऐसा उसको दिखाई दे रहा है या फील हो रहा है। और ये जो रियलाइज्ड कर रही है वह उस समय उसको काफ़ी दर्द होता है कि माताजी जो है बूढ़ी हो गई हैं और ये कभी भी जा सकती हैं, है ना, ऐसा उसको फील होता है। पेन मीन्स दर्द होता है। That she was as old as she looked but soon put that thought away and looked out a young trees sprinting. अब ऐसा जब वो सोच रही है, उसको दुख होता है, तो अपने जो थॉट्स हैं इस प्रकार के बेतुके जो थॉट्स उसके दिमाग में आ रहे हैं कि मेरी मम्मी जो है अब काफ़ी बूढ़ी हो गई है तो अब ये कभी भी मतलब शांत हो सकती है या जा सकती है, ऐसे थॉट्स, नेगेटिव थॉट्स जब उसके दिमाग में आते हैं तो वो अपने माइंड को परिवर्तित करने के लिए क्या करती है, and looked out at young trees sprinting. तो जिस गाड़ी में वो बैठी हुई है उससे वो बाहर की ओर देखती है तो बाहर की ओर उसे क्या दिखाई देता है, यंग ट्रीज स्प्रिंटिंग, मतलब जो पेड़ हैं वह तेज़ गति से पीछे की ओर जा रहे हैं, मतलब गाड़ी इधर आगे जाएगी तो यहाँ पर जो पेड़ पौधे हैं ये इधर जाते हुए दिखाई देंगे। तो यहाँ पर कहा गया है यंग ट्रीज स्प्रिंटिंग। और क्या दिखाई देता है, the merry children spilling out of their homes. Spilling का अर्थ होता, स्पिलिंग लिखा हुआ है यहाँ पर, इसका अर्थ होता है छलकना। क्या अर्थ होता है, छलकना, है ना। जैसे प्याला है, प्याले से पानी झलकता है, दूध झलकता है, है ना।
तो मेरी चिल्ड्रन, मेरी चिल्ड्रन मतलब मगन, मेरी मतलब होता है मगन या फिर आनंदित, आनंदित। तो जो आनंदित, खुशहाल, खुश, खुश या मगन जो बच्चे हैं वो अपने घर से बाहर उसको दिखाई देते हैं, मतलब खेलते हुए दिखाई दे रहे होंगे। But after the airport's security checking, अब वो एयरपोर्ट पर पहुंच गए हैं, एयरपोर्ट जहां पर प्लेन लैंड होता है और टेक ऑफ होता है, वहां पर वो पहुंच गए हैं और फिर वहां पर उनका सिक्योरिटी चेक हुआ है। उसके बाद standing a few yards, few yards मतलब कुछ दूरी पर खड़ी हुई है, few yards away I looked again at her wan pale. फिर से जो लेखिका है, है ना, कमला दास है, वह अपनी माताजी से थोड़ी दूर खड़ी हुई है क्योंकि सिक्योरिटी चेकिंग हुई उसके बाद, है ना। तो फिर से वो अपनी माताजी की ओर देखती है, फिर उसे वैन और पेल चेहरा दिखाई देता है जिसके बारे में उसके दिमाग में नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं। W A N, wan, wan का जो अर्थ होता है वो होता है पीला, फीका या फिर फीका पड़ जाना, पीला पड़ जाना। तो चेहरा फिर से दिखाई देता है। As a late winter's moon and felt that old, ठीक है। और फिर इस चेहरे को वह as a late winter moon से तुलना करती है। लेट विंटर मून का अर्थ होता है कि लेट विंटर मून जो होता है वो कैसा होता है, उसकी जो चमक है चंद्रमा की, चांदनी है जो, वो फीकी पड़ जाती है, है ना। तो इस as a late winter's moon से अपनी माताजी के चेहरे की तुलना करती है। एंड फेल्ट that old, और महसूस करती है कि हाँ माताजी अब बूढ़ी हो चुकी है। Familiar ache, A C H E, ache का अर्थ होता है दर्द या फिर पीड़ा। फिर लेखिका को एक फेमिलियर पेन होता है, दर्द होता है। माई चाइल्डहुड फियर, बचपन का डर। बचपन में हमें क्या डर लगता है, बचपन में आप भी महसूस कर सकते हैं, मैं भी महसूस कर, कर सकता हूँ कि जब हम छोटे थे उस समय यदि मम्मी से या पापा से थोड़ी बहुत देर भी यदि हम दूर रह जाते थे तो हमें एक फेमिलियर पेन होता था, है ना, मतलब उनके बिना हम एक क्षण भी नहीं रह सकते हैं। इस प्रकार का familiar pain, my childhood fear, बचपन का जो डर था वह उसे महसूस होता है। But all I said was see you soon अम्मा। और इतना कहकर, मतलब ये पेन उसको होता है, दर्द वहाँ होता है, उसके बाद भी, उसके बावजूद भी वह कहती है सी you soon, मतलब हम जल्द मिलेंगे अम्मा, है ना। अपनी मम्मी को, माताजी को उसने अम्मा कहा कि अम्मा हम जल्दी मिलेंगे। All I did was smile and smile and smile, मुस्कुराते हुए मुस्कुराते हुए वह ऐसा कहती है, मतलब मुस्कुरा रही है, अंदर दर्द है, अपने दर्द को छुपाते हुए मुस्कुराते हुए वह अलविदा कहती है। ठीक है दोस्तों, तो I hope कि ये पोएम आपको अच्छे से क्लियर हुई होगी। किसी प्रकार का कोई डाउट या कोई क्यूरी रहे तो विदाउट एनी हेजिटेशन आप कमेंट्स कर सकते हैं। पिछले वीडियोज़ यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोज़ को ज़रूर देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर ज़रूर कीजिएगा। ग्लोजरी में यहाँ पर दो वर्ड दिए गए हैं।
इनके मीनिंग भी देख लेते हैं, हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए। जैसे स्प्रिंटिंग है तो स्प्रिंटिंग का अर्थ होता है शॉर्ट फास्ट रेस, मतलब लघु दौड़ जिसको हम बोलते हैं, छोटी सी दौड़। रनिंग मतलब दौड़। वैन मतलब होता है कलरलेस, है ना, वर्णहीन, रंगहीन। ठीक, तो ठीक है दोस्तों, thank you very much for watching and please take care of yourself. Thank you once again.